इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ingvas F 160 milligram 10 milligram tablet lipid यानी कि वसा कम करने वाली दो दवाओं से मिलकर बना है। यह जीवनशैली में बदलाव होने पर कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स के नाम से जाने जाने वाले लिपिड के स्तर को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जैसे कम वसा वाले आहार अपने आप ही विफल रहे हैं। यह दवा हृदय रोग के खतरे को कम करने में मदद करती है। Ingvas F 160 milligram 10 milligram tablet को भोजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है। आप दिन के किसी भी समय इसे ले सकते हैं, लेकिन प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। This will help you remember to take it. आपका डॉक्टर आपके लिपिड लेवल और इस दवा के आप पर असर के आधार पर सही खुराक निर्धारित करेगा। हाई कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड वाले अधिकतर लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन दवा बंद करने से आपका लिपिड लेवल बढ़ सकता है, जिससे आपकी स्थिति और अधिक खराब हो सकती है और हार्ट डिसीज और स्ट्रोक होने का खतरा बढ़ सकता है। आपके कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड लेवल यानी कि लिपिड प्रोफाइल को नियमित रूप से चेक करना महत्वपूर्ण है। यह दवा एक ट्रीटमेंट प्रोग्राम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ कम वसा वाला आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और वजन कम करना शामिल होना चाहिए। इस दवा को लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें। Nausea, stomach pain, constipation, headache, flatulence यानी कि excessive gas and muscle pain are some of the common side effects of this medicine. ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं। यदि आपको आंखों में पीलापन, असामान्य ब्लीडिंग या ब्रूजिंग, गंभीर या समझ न आने वाला मांसपेशियों में दर्द दिखाई देता है या बार बार होता है तो डॉक्टर से सलाह लें। इस दवा का सेवन करते समय आपको समय समय पर लिवर फंक्शन टेस्ट कराने की सलाह दी जा सकती है। लिवर की बीमारी जैसी स्थितियों में इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। लिवर फंक्शन, आंखों के निरंतर पीलेपन आदि के लिए एबनॉर्मल ब्लड टेस्ट। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी से संबंधित कोई समस्या है या अगर आप गर्भवती हैं, गर्भ धारण करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। डायबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने ब्लड शुगर लेवल पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।